Hi everyone, welcome back. आज की इस वीडियो में हम लोग करेंगे क्लास नाइन मैथमेटिक्स चैप्टर फोर का Exercise 4.3 क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन। तो चलते हैं क्वेश्चन पे और देखते हैं क्वेश्चन क्या है और करते हैं उस पर चर्चा। Question टू है हमारा, बिंदु दो चार से होकर जाने वाली दो रेखाओं के समीकरण लिखिए, इस प्रकार की और कितनी रेखाएं हो सकती है और क्यों। तो हमारा पॉइंट क्या दिया हुआ है, दो और चौदह। तो इसे लिखने का तरीका क्या होता है, ये हमारा x है और y, ठीक है। तो x का वैल्यू क्या दिया हुआ है, दो, और y का वैल्यू चौदह। तो हमें समीकरण लिखना है, तो समीकरण लिखने के लिए क्या करते हैं, या तो x प्लस वाई रहता है, क्या कर लेंगे, टू प्लस चौदह, क्या क्या दे देगा हमें, सोलह। तो ये एक समीकरण हो सकता है, x प्लस वाई कितना आया दोनों को ऐड करने पे, सोलह। तो ये हमारा एक समीकरण हो गया। इसी प्रकार क्या करेंगे हम लोग, और भी समीकरण बना सकते हैं, देखते हैं। जैसे दो माइनस चौदह कर दिया तो क्या दे देगा हमें, माइनस बारह। इसे क्या लिख सकते हो, x दो के जगह क्या है, x, चौदह के जगह y इक्वल टू हमें कितना आया, माइनस बारह। इसी प्रकार से क्या कर सकते हो, बहुत सारे, इसी प्रकार के सक, क्या कर सकते हो, बहुत सारे समीकरण बना सकते हो। लेकिन पॉइंट तुम्हारा क्या रहेगा, ये x का वैल्यू दो ही रहेगा और फोर्टीन का वैल्यू चौदह ही रहेगा। तो जब भी तुम ग्राफ खींचोगे तो क्या देगा, हमेशा हमेशा वो दो और चौदह को क्रॉस करेगा। जैसे ये हमने खींचा, इसे मान लिया x डैश, ये x और ये y डैश और ये y। अगर x का वैल्यू ये वन माना, ये दो माना, ठीक है, मान लो ये चौदह है, तो क्या होगा, हमेशा x का वैल्यू तो दो ही रहेगा और y का वैल्यू फोर्टीन रहेगा। तो ये हमेशा क्या देगा, ऐसा देगा। तो इसका समीकरण या आप लिखो ये x plus y equal to sixteen लिखो इसका समीकरण, या फिर लिखो x minus y equal to twelve minus twelve, है ना।
तो इस प्रकार से क्या हो सकता है, x का वैल्यू दो और चौदह लेके हम लोग अनंत समीकरण बना सकते हैं। तो अनंत समीकरण बना सकते हैं मतलब दो और चौदह से अनंत रेखाएं पास करेगी, ठीक है। तो दो रेखाओं के समीकरण लिखना है और इस प्रकार कितनी रेखा जा सकती है, तो इस प्रकार अनंत रेखा जा सकती है, ठीक है। तो इसे हम लोग लिख लेंगे भाषा में, क्या लिख लेंगे, बिंदु दो और चौदह से अनंत रेखाएं जा सकती है। क्यों? क्योंकि दो और चौदह से अनंत समीकरण बनाई जा सकती है। क्लियर है?